हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ Spicy Masala Paneer की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बड़ा मज़े का ये बनता है। तो जिसके लिए हम सबसे पहले मसाला प्रिपेयर करेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया है तीन चम्मच कोरिएंडर सीड्स, एक चम्मच लेंगे ज़ीरा और यहाँ पे लेंगे चौदह से पंद्रह मैंने काली मिर्च ली है। आप चाहें तो पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो मैंने यहाँ पे लिए हैं लौंग और तीन सूखी हुई मिर्चें। इन सारी चीज़ों को हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे करेंगे हम, हाई फ्लेम पे नहीं करना। करीब तीन से चार मिनट में ये हो जाएगा आराम से, हल्का हल्का धुआँ निकलने लगेगा। फिर हम इसे ठंडा करके पीस लेंगे। तो हमारा जो मसाला है वो एकदम तैयार है। अब हम कुछ वेजिटेबल्स ले रहे हैं। मैंने यहाँ पे एक प्याज लिया है, एक से कम मैं कैप्सिकम लूँगी और दो मैं यहाँ पे टमाटर का इस्तेमाल करूँगी। तो प्याज को हमें किस तरह से काटना है, कुछ बड़े बड़े स्लाइसेस रखने हैं जैसे मैंने दिखाया। और मैं कैप्सिकम का इसमें पूरा कैप्सिकम का इस्तेमाल नहीं करूँगी, ज़्यादा हो जाएगा, बड़ा साइज़ का था तो मैंने थोड़ा सा बचा दिया है। अब मैं यहाँ पे स्क्वायर शेप में काटूँगी सारे के सारे वेजिटेबल्स, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे मेरा जो एक टमाटर है उसको हम रख देंगे प्योरी के लिए, और जो एक टमाटर है उसी को कट करेंगे, पर बाहर की साइड वाली चीज़ हम कट करेंगे, अंदर वाला जो होता है बीज वाला हिस्सा उसको हम प्योरी में इस्तेमाल कर लेंगे। और उसमें जब हम पीसेंगे टमाटर को उसका पेस्ट बना लेंगे हम, इन दोनों चीज़ का हम पेस्ट बना लेंगे। और बाकी जो चीज़ बची अब टमाटर की आउटर लेयर उसको हम कट कर लेंगे स्क्वायर शेप में। ओके, वेजिटेबल्स के पीस को हमें थोड़े बड़े ही रखने हैं। और मैंने यहाँ पे जो Paneer है इसको इस तरह से काट लिया है, स्क्वायर शेप में काट लिया है सिंपल सा। फिर हम एक कढ़ाई चढ़ाएंगे, उसमें मैंने दो चम्मच यहाँ पे देसी घी डाल दिया है। सबसे पहले हम कैप्सिकम डालेंगे, उसी के साथ में हम डाल देंगे प्याज। और मैंने यहाँ पे डाल दिया है अदरक। अदरक को मैंने थोड़ा सा अदरक था उसको बारीक बारीक चॉप कर लिया है, लंबा लंबा। फिर हम इसको दो मिनट तक करीब हाई फ्लेम पे कुक करेंगे और प्याज जो है वो एक दूसरे से अलग होने लगेगी। फिर टमाटर डाल देंगे और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे दो पिंच करीब दो चुटकी यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है। और ये अच्छे से भूनेंगे चार मिनट तक। फिर हम इसमें डाल देंगे Paneer और जो हमने मसाला प्रिपेयर किया था वो डाल देंगे एक चौथाई चम्मच। फिर हमें यहाँ पे भूनना है करीब दो मिनट तक हाई फ्लेम पे अच्छी तरह से भून लेंगे। हमें ज़्यादा नहीं भूनना वरना कलर इसके डल हो जाएंगे, ब्राइट नहीं रहेंगे। अब आप देख सकते हैं कितना मज़ेदार सा हमारा Paneer लग रहा है और वेजिटेबल्स लग रहे हैं। और मैंने यहाँ पे दूसरी कढ़ाई चढ़ा दी है, इसमें मैं डाल रही हूँ मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल में डालेंगे एक चम्मच ज़ीरा। फिर मैंने तीन साइज़ की बड़ी कलियाँ लहसुन लिया है, उसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है, उसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे ज़ीरे को और लहसुन को। मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे एक प्याज लिया है, एक बड़े साइज़ का प्याज था, उसको फाइनली चॉप कर लेंगे, उसको हम डाल देंगे ऑयल में। इसको भी हमें भूनना है और साथ ही साथ हम डाल देंगे हरी मिर्चें फाइनली चॉप की हुई तीन से चार, इसको भी हम डाल के अच्छे से भून लेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही करना है। जब प्याज हल्का हल्का भुनना स्टार्ट हो जाएगा, ब्राउन होना स्टार्ट हो जाएगा, हम डालेंगे one spoon red chilli powder, one four teaspoon turmeric powder, half spoon डालेंगे गरम मसाला पाउडर, प्रिपेयर किया हुआ मसाला डाल देंगे जो हमने बनाए थे स्टार्टिंग में। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
फिर हम डाल देंगे यहाँ पे टमाटर की प्योरी जो हमने पेस्ट बनाए थे स्टार्टिंग में, और थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे, साथ ही साथ मिक्स कर देंगे। फिर हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं नमक, एक चम्मच मैंने नमक डाल दिया है और इसको हम भूनेंगे। मसाला को हमें अच्छे से पका लेना है। ढक दिया था मैंने, करीब 10 से 15 मिनट लगेगा इस तरह का मसाला होने में। इसका कलर आप देख सकते हैं पहले से कितना बेहतरीन हो गया है और थोड़ा-थोड़ा ऑयल भी सेपरेट होने लगेगा। और आप देख सकते हैं इस तरह से थोड़ा सा मैं यहाँ पे पानी ऐड कर दूँगी। मसाला अच्छे से भुन गया है, हमें ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है, अब हो चुका है। और इसमें जब पानी डाल देंगे फिर हमें दोबारा से नहीं भूनना। जब ये पानी डाल दिया है मैंने, और फिर हम डाल देंगे वही वाले वेजिटेबल्स और Paneer जो हमने स्टार्टिंग में प्रिपेयर किए थे। फिर हम अच्छे से मसाले में ये चीज़ को मिक्स करेंगे ताकि हर एक चीज़ में अच्छे से मसाला कोट हो जाना चाहिए, क्योंकि हम बना रहे हैं यहाँ पे Spicy Masala paneer, तो अच्छे से मसालेदार लगना चाहिए, अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। ऊपर से डाला मैंने हरा धनिया फ्रेश कटा हुआ, फिर मिक्स कर देंगे हरा धनिया को भी। फिर थोड़ी देर हमें पकाना है इसे, करीब तीन मिनट तक ढक के हम इसे पका दें, पका लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ढक दिया है। अब यहाँ पे ये बनके तैयार है। बड़ा मज़ेदार ये Masala paneer बनके तैयार होता है, बहुत स्पाइसी होता है। इसे आप सर्व करें स्पेशली parathe के साथ, ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन लगता है, बहुत टेस्टी लगता है। तो अगर रेसिपी पसंद आई तो लाइक दिस वीडियो. ऐसे ही बहुत सारी अमेजिंग रेसिपीज़ के लिए डू सब्सक्राइब माय चैनल. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक लिए आप अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care of yourself.